हेलो मेंबर्स, मार्केट पूरी तरह से साइडवेज रही है, कल की भी मार्केट और आज की भी मार्केट। जैसे आज हमने पीडीलाइट को ट्रेड किया था, अभी पीडीलाइट को आज के दिन ट्रेड किया, बहुत पेशेंस के साथ हम इसके अंदर बैठे रहे हैं। पहली चीज़ तो एंट्री कंफर्म नहीं हो रही थी, इन लाइन मार्किंग्स को डिलीट करते हैं। एंट्री कंफर्म हो जाने के बाद में पीडीलाइट ने बहुत रुलाया, रुलाया इन द सेंस कि मूवमेंट हुआ ही नहीं, लास्ट पीरियड तक मूवमेंट इसके अंदर नहीं हुआ, जबकि एक्सपेक्ट हम कर रहे थे कि प्राइस कम से कम यहाँ पर मेरा 2419.85 तक जाना चाहिए, बिकॉज ये सपोर्ट है। इन लेवल आइडेंटिफिकेशन के थ्रू हमने 2419.85 की रेंज निकाली थी कि प्राइस अगर गिरता है तो इस रेंज तक गिरेगा, बिकॉज कल पीडीलाइट ने एक बहुत अच्छा मूवमेंट अपसाइड की तरफ हमको दिखाया था। अभी पीडीलाइट पर हाई टाइम फ्रेम पर चलते हैं, इसको थोड़ा सा एनालाइज करेंगे हम लोग। एक तो ये कि पीडीलाइट पूरा हमारा साइडवेज, दूसरा कल हमने एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया था जिसको हम शेयर नहीं कर पाए थे आप लोगों के साथ, उसको भी आज के दिन डिस्कस करेंगे। आईसीआईसीआई बैंक में कल मेरा stoploss हिट हुआ था, stoploss हिट हुआ और 2000 के अबव का कुछ हमारा लॉस, लॉस शायद इसके अंदर हुआ था। तो एक क्वेश्चन यहाँ पर हमारे ये निकल करके आता है, कल किसी ने कमेंट किया था हमको शायद, या व्हाट्सएप पर हमको मैसेज करके पूछा था कि हम अपना stoploss ट्रेल क्यों नहीं करते हैं। देखिए, stoploss ट्रेल नहीं करना, इसमें ब-, कुछ भ्रांतियां हैं। भ्रांतियां इन द सेंस कि मेरा अपना व्यू है, आपका अपना व्यू हो सकता है, बेशक हो सकता है। जितने ट्रेडर्स होते हैं, हम सभी से कहते हैं कि जितने ट्रेडर्स होते हैं उतने ज़्यादा माइंडसेट के साथ, अ, सभी लोग काम करते हैं, सभी का काम करने का तरीका अपना अलग है। stoploss को ट्रेल नहीं करने के पीछे का मेरा मानना कुछ दूसरा है। लाइक कि आईसीआईसीआई बैंक है, अभी आईसीआईसीआई बैंक में ये जो रेंज हमने निकाली है, ग्रीन वाली रेंज आप देख रहे हो हायर टाइम फ्रेम की, यहाँ पर कुछ मेरा एक पॉइंट था, ये वाला, ये सेकंड जो ग्रीन लाइन अभी हमने पुट की है, ये हायर टाइम फ्रेम का एक प्राइस लेवल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रेंज है। हम क्या कर रहे हैं कि जो अपनी एंट्री ली है ना, वो इस वाले पॉइंट से या इसी वाली किसी जगह से जहाँ पर हमको कंफर्म हो जाता है प्राइस में, हम वहाँ से अपनी एंट्री ले लेते हैं। अब जो हमने एंट्री ले ली है, चलिए एंट्री तो दूसरी बात है, यहाँ पर हम लोग क्या डिस्कस कर रहे हैं, stoploss को हम ट्रेल क्यों नहीं करेंगे। अभी एंट्री ले लेने के बाद में हमने जो अपना stoploss लगाया है, वो stoploss लगाने की जगह मेरी ये वाली है, मतलब कि हायर टाइम फ्रेम की जो रेंज है वहीं पर कंफर्मेशंस लेकर के एक सेफ प्लेस को फाइंड करना होता है और उस सेफ प्लेस के पास में हम अपना stoploss रखते हैं। आज के ट्रेडिंग सेशन के लिए लाइक कि जैसे आईसीआईसीआई बैंक को हमने कल के दिन ट्रेड किया था, अब कल अगर हमें आईसीआईसीआई बैंक को ट्रेड करना है तो हमें इसके अंदर एक सेफ प्लेस की ज़रूरत होगी, जो कि प्लेस हमने फाइंड किया इसके अंदर सेवन फोर्टी रुपीज़ का। ओके, अब यहाँ पर प्राइस थोड़ा सा मेरा नीचे आया, इस चीज़ को समझिएगा थोड़ा सा। प्राइस मेरा थोड़ा सा नीचे आया, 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 वो आ गया। अब हम अगर यहाँ पर ये कर देते हैं कि अपने stoploss को उठा करके जल्दी से क्या करते हैं कि एंट्री पॉइंट पर ला करके छोड़ दें, कि जहाँ पर मेरी एंट्री वहाँ पर छोड़ देते हैं। क्यों हम लॉस बुक करेंगे, जो थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो रहा है अपने प्रॉफिट्स को ब्लॉक करते जाएं। ये माइंडसेट होता है कि जितना मेरा प्रॉफिट हो रहा है हम उसको ब्लॉक करते जाएं। लेकिन यहाँ पर हम ये देख पा रहे हैं कि अगर हमने अपने stoploss को ट्रेल कर दिया, और ट्रेल करने से पहले हमने जो अपना stoploss रखा था कहाँ पर रखा था कि एक सेफ प्लेस हमने फाइंड किया है। अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले एक सेफ प्लेस हमने अपना आइडेंटिफाई किया था कि इस रेंज पर एक सेफ प्लेस है। यहाँ पर प्राइस को आने में थोड़ी सी मुश्किल होगी, पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव होकर के अगर हम बात करते हैं तो आज के सेशन में आईसीआईसीआई बैंक को यहाँ पर आने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, बिकॉज हायर टाइम फ्रेम पर जो वॉल्यूम्स की कंफर्मेशंस मिली हैं, जो देख करके हमने यहाँ पर अपनी एंट्री ली है, और एंट्री ले लेने के बाद में जो हमने अपना stoploss लगाया है वो यहाँ पर लगाया है। अभी यहाँ से प्राइस में stoploss उठा करके हम नीचे ले आएंगे, मतलब इस सेफ प्लेस को हम खुद ही, जो हमारी एनालिसिस थी अपनी एनालिसिस को हम खुद ही गलत करते चले जा रहे हैं कि जब हमने एंट्री ली थी तब तो सेफ प्लेस मेरे लिए ये था, लेकिन उसी सेफ प्लेस को उठा करके जैसे जैसे नीचे ला रहे हैं, इसका मतलब हम खुद ही अपने सेफ प्लेस को उठा करके अनसेफ जोन में लेकर के आ रहे हैं, रेड जोन में लेकर के आ रहे हैं। इसका एग्जाम्पल आप यहाँ से देख सकते हो कि जैसे अपना ये वाला एंट्री का पॉइंट है, यहाँ पर देखिए जब तक मेरा stoploss हिट नहीं हुआ है उससे पहले क्या हुआ है कि प्राइस ने जो रेजिस्टेंस लिए हैं मेरे एंट्री पॉइंट तक प्राइस गया है। मतलब जिस रेंज पर हमने अपनी एंट्री ली है, प्राइस के अंदर जो मूवमेंट हुआ है, जो रिट्रेसमेंट हुई है, वो अपने एंट्री पॉइंट तक हुई है। अब इस केस में क्या होता है कि प्राइस तो चलिए ऊपर चला गया, इस वजह से हम ये बोल पा रहे हैं यहीं पर निकल जाते, लेकिन अगर ये ऊपर ना जाकर के नीचे गिर जाता इस तरह से, तो क्या होता कि मेरा जो stoploss होता वो एक सेफ stoploss होता। अगर हम यहाँ पर अपना stoploss ले आते तो क्या होता, अब प्राइस आता है रिट्रेस होने के लिए, वो मेरे एंट्री पॉइंट तक आएगा ये, बिकॉज जिस तरह से हम अपना रेंज डिफाइन कर रहे हैं, जैसे हमने अपनी एंट्री डिफाइन की है, ये इंपॉर्टेंस रखता है, और जो हम stoploss डिफाइन कर रहे हैं ये अपना एक इंपॉर्टेंस रखता है। प्राइस की रिट्रेसमेंट हम मान करके चलते हैं कि मेरे एंट्री पॉइंट तक हो सकती है, तो वहाँ पर अपना stoploss कभी नहीं लाएंगे। देखिए हो सकता है कि हम अपनी बात को कन्वे ना कर पा रहे हों, कन्वे इन द सेंस कि हम अपनी बात को शायद पूरी तरह से समझा ना पा रहे हों। एक बार और हम कोशिश करेंगे कि अब हमने जो अपनी एंट्री ली है वो मेरी इस पॉइंट पर है, हायर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग और लोअर टाइम फ्रेम की कंफर्मेशन के अकॉर्डिंग। stoploss जो हमने इसके अंदर लगा दिया है, stoploss जस्ट हम क्या कर रहे हैं कि अपनी इस रेंज के नीचे stoploss लगाएंगे, है ना। ये मेरा बाइंग का एरिया और हमने यहाँ पर अपना stoploss लगा दिया, और टारगेट्स जो हम इसके अंदर अपने देना चाहते हैं वो अपसाइड के मेरे टारगेट रहेंगे। ओके, अब यहाँ कहीं मेरे टारगेट, हम ये मान करके चलते हैं कि प्राइस में हमने यहाँ पर अपनी एंट्री ली, अब प्राइस अपसाइड की तरफ है, इस तरह से मूव कर रहा है। अब जो रिट्रेसमेंट हो रहा है तो प्राइस मेरा कहाँ तक आ सकता है, मेरे एंट्री पॉइंट तक। अब इस केस में हम क्या करेंगे कि जैसे प्राइस मेरा अपसाइड की तरफ गया है, जैसे प्राइस मेरा अपसाइड की तरफ गया वैसे ही हमने जो अपना stoploss था उसको ट्रेल करके उठाकर यहाँ रख दिया और प्राइस मेरा रिट्रेस होने के लिए आया और उसने मेरा stoploss ले लिया, हम तो आउट हो गए। और अगर हमने अपने stoploss को ट्रेल ना किया होता तो प्राइस जैसे यहाँ पर आया है एंट्री पॉइंट पर, यहाँ से फिर से बाउंस होकर के अगर इसको अपसाइड की तरफ जाना है, अब मेरा stoploss बच जाएगा। और अगर हमने अपना stoploss को ट्रेल कर दिया तो मेरा stoploss चला जाएगा और stoploss जाएगा और प्राइस अपसाइड की तरफ निकल जाएगा। ऐसा तो बहुत बार आप लोगों ने देखा होगा कि आपका stoploss जाता है और प्राइस मूव हो जाता है। जैसा कि देखिए यहाँ पर हुआ है, प्राइस मेरे एंट्री पॉइंट तक आया, एंट्री पॉइंट तक गिर जाने के बाद में वहाँ पर आया, वहाँ से फिर से गिरा नीचे की दिशा में, फिर से अपसाइड की तरफ चला गया। ये दूसरी बात है। यही मेन रीज़न है कि हम अपना stoploss ट्रेल नहीं करते हैं। और अगर आप शुरुआती फेज़ में हैं तो कोशिश करिए कि stoploss ट्रेल करने से अच्छा है कि अगर आपने 10 क्वांटिटीज़ के साथ ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हो और आपको लगता है यार अभी stoploss को ट्रेल कर देना चाहिए, तो क्यों आप ट्रेल करोगे? आप 3 क्वांटिटीज़ निकाल दो अपनी, 3 क्वांटिटीज़ का प्रॉफिट बुक कर लो और थोड़ा सा प्राइस मूव करें, आप वहाँ पर क्या करो, 2 क्वांटिटीज़ और निकाल दो। हुआ ना, ये एक सही प्रोसेस है। आप अपनी मार्किंग्स के अकॉर्डिंग भी सही हो, आप प्रॉफिट्स भी धीरे धीरे करके बुक हो, बुक करते चले जा रहे हो और आप ट्रेड्स के अंदर बने भी हुए हो। तो ओवरऑल अपने stoploss को ट्रेल करने से अच्छा है हम अपने क्वांटिटीज़ को कम कर दें। 100 क्वांटिटीज़ के साथ ट्रेड एग्जीक्यूट किया है, 20 कम कर दीजिए, फिर 20 कम कर दीजिए, फिर थोड़ा आपको मूव मिल गया, फिर से 20 कम कर दीजिए। इस तरह से क्या होगा, आप ना ही ट्रेड से बाहर निकले हो, ना ही आपने अपने stoploss को छुआ है, ना ही आपने अपने टारगेट्स को ट्रेल किया है, और उसके बावजूद भी आप स्टॉप ट्रेड के अंदर बने हुए हो। तो stoploss ट्रेल करने से अच्छा है क्वांटिटीज़ को कम कर देना। अगर ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब बात कर लेते हैं अपने ट्रेड्स की। कुछ एक पॉइंट्स हैं, कुछ रेंजेस हैं। इन रेंजेस को हम लोग क्या कर रहे हैं, कैंडल्स के थ्रू नहीं, सबसे पहले उनको फिगर आउट करते हैं। जैसे कि ये एक पॉइंट अपना बनता है, किसी एक रेजिस्टेंस पॉइंट को ब्रेक करके आपका कोई स्टॉक अपसाइड की तरफ निकला है। अभी अप रेंज लगा देने के बाद में ये एक रेजिस्टेंस है, यहाँ से प्राइस आपका अपसाइड की तरफ गया है और वॉल्यूम्स भी ठीक ठाक आई हैं। अपनी किसी पुरानी रेंज को अपसाइड की तरफ ब्रेक किया, अब ब्रेक कर देने के बाद में अगर मेरा स्टॉक वाकई में स्ट्रांग है तो इसको अपसाइड में निकलना होगा और अपने रेजिस्टेंसेस को ब्रेक करना होगा। बट पिडिलाइट ने क्या किया है, वापस से एक गैप अप ओपनिंग दे देने के बाद, गैप अप ओपनिंग दे देने के बाद में स्टॉक मेरा उसी रेंज के अंदर आकर के ट्रेवल करने लगा। जिस रेंज को प्राइस ने ब्रेक किया था वापस से उस रेंज के अंदर आकर के ट्रेड करने लगा। ट्रेड करके स्टॉक सीधे डाउन साइड की तरफ आया। ये जो पॉइंट्स बने थे मेरे, ये मेरे एंट्री के पॉइंट्स थे। आई होप क्लियर हुआ होगा कि एक पॉइंट ऐसा है जिसको प्राइस अप साइड की तरफ ब्रेक कर रहा है विद वॉल्यूम। अब अगर उस रेजिस्टेंस के ऊपर उसको सपोर्ट मिला है तो प्राइस को क्या करना होगा, अपनी रेंज के ऊपर निकल जाना चाहिए।
बट स्टॉक एक गैप अप ओपनिंग तो देता है, मतलब स्ट्रॉन्ग ओपनिंग उसने दी है। स्ट्रॉन्ग ओपनिंग के साथ में स्टॉक वापस से कल की ही रेंज के अंदर आकर के ट्रेड करने लगा इस तरह से, और वो फाइनली डाउन साइड के मूव उसके अंदर। अब पिडिलाइट को अगर जब हम देखते हैं तो देखिए ये कुछ पॉइंट्स हैं, ये इन सभी रेंजेस को डिलीट कर देते हैं हम। चलिए ये कुछ एक पॉइंट्स हैं, लाइक कि यहाँ पर हम मार्क कर लेते हैं अपने लेटेस्ट रेजिस्टेंसेस को। यहाँ पर रेजिस्टेंस मेरा कौन सा निकल करके आया, 2450.25। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक हर्डल है, ये एक हर्डल पॉइंट है। प्राइस ने क्या किया है कि अपनी रेंज के ऊपर में ओपनिंग दी है। अब रेंज के ऊपर अगर ओपनिंग दी है इसने तो क्या हो सकता है कि हायर टाइम फ्रेम पर जब हम इसको देख रहे हैं तो यहाँ पर भी देखिए कुछ एक रेजिस्टेंस पॉइंट्स हैं, ये वाले जहाँ से प्राइस डाउन साइड की तरफ आया था, वापस प्राइस अपने सपोर्ट रेजिस्टेंस को ब्रेक करके अप साइड की तरफ चला गया और वहाँ से फिर डाउन साइड की तरफ गिरा। गिर जाने के बाद में देखिए अपनी कल की रेंज के अंदर आकर के ट्रेवल करने लगा। जो चीज़ अभी हमने बताई है कि कल के दिन इसके अंदर एक ठीक ठाक वॉल्यूम आई थी। प्राइस में देखिए कितने दिन से ज़्यादा का वॉल्यूम का ब्रेकआउट था यहाँ पर, ये वाला। अब अगर यहाँ से प्राइस मेरा स्ट्रांग है तो क्या करना होगा, प्राइस मेरा अप साइड की तरफ निकलना चाहिए। अब ये वापस कल की रेंज के अंदर क्यों आ गया ट्रेड करने के लिए, मॉर्निंग में जैसा हमने देखा था। देखिए यहाँ पर सबसे पहले अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं हम लोग, espresso, one click, okay, and position book, ये तो प्रॉफिट्स हैं, एंड ऑर्डर बुक देखते हैं। चलिए 285 क्वांटिटीज के साथ हमने शॉर्ट किया था 2461.40, 2461.40, इसको कॉपी कर लेते हैं एंड एक रेंज हम रख देते हैं यहाँ पर 2461.40। ये मेरा शॉर्ट करने का एरिया था। अभी लोअर टाइम फ्रेम पर चलते हैं। ओके, हाई टाइम फ्रेम पर आई होप के समझ में आया होगा आपको। लोअर टाइम फ्रेम पर जब आप देखोगे प्राइस को तो यहाँ पर हमने क्या किया था कि जो एंट्रीज का एरिया बना था मेरा, प्राइस ने एक हाई लगाया था और एक ये लो लगाया था, मतलब ये एक स्विंग लगा दिया था यहाँ पर प्राइस ने। एग्जैक्ट फॉर्मेशंस को जब हमने फाइंड करने की कोशिश की थी, ये मेरा एंट्री का पॉइंट बना था और जो प्रॉफिट्स हमने इसके अंदर अपने बुक किए थे, सो प्रॉफिट्स 2450.25 के मेरे टारगेट्स थे। सो यहाँ पर हमने रिवाइज टारगेट अपना बुक किया था और स्टॉप लॉसेस जो हमने लगाए थे वो जस्ट अपने स्विंग हाइस के अपने stoploss लगाए थे। एक्चुअल टारगेट मेरे काफ़ी नीचे थे, अभी शुरुआत में आपने मार्किंग्स देखी होंगी, बट प्राइस वहाँ तक मूव ही नहीं किया, साइडवेज मूवमेंट था। एंड हायर टाइम फ्रेम पर आपने देखा कि किस तरह से प्राइस अपने प्रीवियस डे की रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है, सपोर्ट्स को ब्रेक कर रहा है और रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट कर रहा है।
छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं, इनके ऊपर थोड़ा सा आपको कैलकुलेशंस करनी होंगी, मार्केट में थोड़ा सा समय देना होगा, प्रैक्टिस कीजिए। एक अच्छे प्रैक्टिशनर के तौर पर आप मार्केट को देखिए, मार्केट बहुत अच्छी नजर आएगी। लेकिन जब आप आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, आपने किसी को देखा है प्रॉफिट्स बुक करते हुए, बड़े बड़े प्रॉफिट्स बुक करते हुए, जब बात आती है बड़े बड़े प्रॉफिट्स बुक करने के लिए, तो लोग क्या करते हैं, फिर सीधे अपना सेगमेंट ही चेंज कर देते हैं। उनको लगता है कि एक ही ऐसा सेगमेंट है ऑप्शन, चलिए ऑप्शन को ट्रेड करते हैं, रातों रात वहाँ पर लोग लखपति हो जाते हैं। बाहर जब आप उनसे पूछे तो वो यही कहेंगे कि नहीं, मैं तो प्रॉफिट करने नहीं आया था, मैं तो पढ़ने के लिए आया था, मैं यहाँ प्रैक्टिस करने के लिए आया था। लेकिन अंदर कहीं ना कहीं लालच होता है कि एक दो पॉइंट्स का मूव, एक दो कैंडल्स का मूव लेते हैं और निकल जाते हैं जल्दी से। अब दो लॉट तीन लॉट भी अगर उन्होंने मारे, एक दो या तीन लॉट भी मारे और एक पॉइंट का मूव अगर उन्होंने लेना चाहा, <laughs> अब वो चाहते हैं ना कि जिधर वो ट्रेड लेंगे प्राइस उधर ही चलेगा। हमने ट्रेड लगा दी, चार पाँच हज़ार रुपये का प्रॉफिट होगा, हम लेकर के निकल जाएंगे। ये सोच करके उन्होंने अपना एंटर बटन दबाया था ट्रेड एग्जीक्यूशन का। हुआ क्या, अचानक से प्राइस नीचे गिर गया। अब वो कोशिश तो ये कर रहे थे कि ना कि हम तीन चार हज़ार रुपये का प्रॉफिट लेकर के निकलेंगे। हुआ जस्ट अपोजिट, तीन चार हज़ार रुपये के प्रॉफिट की जगह दस से पंद्रह हज़ार का लॉस हो गया। हमेशा ये बात हम बोलते हैं, सभी से ये बात बोलते हैं, आप लोग भी इस चीज़ से डिनाई नहीं करते होगे। कमेंट बॉक्स में इस चीज़ को हमको जवाब दीजिएगा आप लोग। ज़्यादातर लोग जो लॉस करते हैं आज के समय में सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन में करते हैं, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन में। ये Stock Market को लोगों ने banknifty मार्केट या ऑप्शन मार्केट बना करके रख दिया है। इस तरह से ऑप्शंस को ग्लोरीफाई करके रखा गया है कि उसके अलावा कुछ है ही नहीं। Stock Market का मतलब ही होगा ऑप्शन। अगर आप ऑप्शन को ट्रेड नहीं करते हो तो आप कुछ नहीं करते मार्केट के अंदर। ऑप्शन को ट्रेड करना is not bad thing, but उसके लिए एक सही एक्सपीरियंस की जरूरत पड़ेगी आपको। आप दस रुपए के stoploss बचा नहीं पा रहे हो, क्या ज़रूरत है, मतलब ज़रूरी है कि आप पाँच पाँच हज़ार रुपये का भी stoploss बचा लोगे? पहले आप बीस, पचास, सौ क्वांटिटीज़ का stoploss बचाने के लिए प्रैक्टिस कीजिए, बाद में आप निफ्टी, banknifty और फ्यूचर ऑप्शंस की तरफ जाइएगा। कोशिश करिए। देखिए मेरा काम है कि जो भी हमने अपने इस ट्रेडिंग करियर से सीखा है, जो भी सीखा है, वो आप लोगों के साथ जस्ट हम शेयर कर रहे हैं, हम समझा रहे हैं, समझ जाएंगे आप तो कम लॉस होगा, लेकिन जब मार्केट समझाएगी तो बहुत बुरी तरह से समझाती है। मेन पॉइंट जो था अपना वो था stoploss का। तो stoploss ट्रेल करने के लिए ये मेरा अपना मानना है कि stoploss को ट्रेल करना कोई बुरी बात नहीं है, आप कर सकते हो stoploss को ट्रेल, लेकिन उसका सेकंड ऑप्शन भी तो है कि आप अपनी क्वांटिटीज़ को कम कर दो। क्वांटिटीज़ को कम करते चले जाओगे तो क्या होगा कि धीरे धीरे आप प्रॉफिट्स भी बुक करते चले जाओगे, आप अपनी मार्किंग्स के साथ छेड़छाड़ भी नहीं करोगे, आप ट्रेड्स के अंदर भी बने रहोगे। ओके, सो आई थिंक आपको समझ में आया होगा और जो भी टॉपिक हमने बताया आप उसको ग्रैब करोगे। सो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। So thank you, good bye and we will meet again.